Hello Friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल AP ब्लॉगर में। दोस्तों, जब से बी एस सिक्स नॉर्म्स एप्लीकेबल हुए हैं इंडिया में, तब से डीजल इंजन तो जैसे बंद ही होने वाले हैं, या यूँ कहें कि आधे से ज़्यादा डीजल इंजन तो बंद ही हो गए हैं। कुछ कंपनीज तो ऐसी हैं जिन्होंने परमानेंटली क्लोज कर दिए हैं। जैसा कि Maruti का 1.3 लीटर का डीजल इंजन जो कि वो फिएट से ख़रीदती थी, वो उसने अपग्रेड नहीं किया, उसके चलते वो डीजल इंजन उसको बंद करना पड़ा। तो अब दोस्तों खबरें ये हैं कि डीजल इंजन जो अब उसका है Maruti का 1.5 लीटर का, वो आने वाला है, यानी कि कुछ ही दिनों में मार्केट में आ जाएगा। और सबसे पहले दोस्तों वो जो आएगा वो Vitara Brezza में, जिसका कोड नेम है एक्स वाई ए, उस कार के अंदर लॉन्च होगा और Ciaz के अंदर लॉन्च होने जा रहा है दोस्तों। तो ये डीजल इंजन जो Maruti का होगा ये बी एस सिक्स के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग होगा और बी एस सिक्स का ही एमिशंस उसके अकॉर्डिंग ही एमिशंस करेगा, यानी कि जो पोल्यूशन पैदा करेगा वो बी एस सिक्स के अकॉर्डिंग ही पोल्यूशन पैदा करेगा। तो दोस्तों ये जो इंजन है काफ़ी ज़बरदस्त इंजन होगा, Maruti का देखने वाला होगा, क्योंकि वन पॉइंट फाइव लीटर इंजन रहेगा, फिएट के इंजन से इसकी ज़्यादा पावर भी रहेगी और पिकअप वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा रहेगा। और दोस्तों एक ये भी चीज़ें हैं कि एक D twenty two code name की एक क्रॉसओवर डेवलप की जा रही है जो कि Toyota के साथ मिलकर के डेवलप हो रही है दोस्तों। ये क्रॉसओवर के अंदर भी 1.5 लीटर का डीजल इंजन आएगा ही आएगा जो Maruti ने डेवलप किया है। तो दोस्तों Maruti, जैसा कि हम सब जानते हैं कि काफ़ी ज़्यादा सेल थी डीजल इंजन की कारों की जो Maruti बेचती थी। 2018-19 की अगर हम बात करें तो 5 लाख से ज़्यादा डीजल इंजन कारें Maruti ने बेची। तो कहीं ना कहीं एक ये लॉस पॉइंट है Maruti का, जिस समय पे ये डीजल इंजन उसको डिसकंटिन्यू करना पड़ा, क्योंकि उसकी काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंसी मार्केट में जो शेयर था वो डीजल कारों का भी बहुत ज़्यादा था। तो इसीलिए मार्केट में वही पकड़ बनाने के लिए दोबारा से डीजल इंजन कारें लॉन्च की जा रही हैं और 1.5 लीटर डीजल इंजन जो है वो Maruti ने इन हाउस खुद ही डेवलप किया है, जो कि काफ़ी पावरफुल होगा पिछले के मुकाबले और काफ़ी ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट भी होगा दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत जल्द ही। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और हाँ, अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है आपने अभी तक तो प्लीज़ कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं टेक्निकल से जुड़ी अपडेट और गाड़ियों से जुड़ी अपडेट लाता रहता हूँ, तो आपको टाइम पे वो मिल सकें। तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें, गुड बाय।